हलो वाइस आज आप सभी लोगों को दिखाएंगे कैसे आप लोगों का बाइक और स्कूडी का बैटरी को चार्च कर सकते हो अपका घर में तो गैस बैटरी चार्च करने के लिए एक एड़ाप्टर की ज़रूरत थे वन एमपेर की 12 फोल्ड आउटपुट और 6 फोल्ड आउ को खोलते हैं सामने का बोनेट इसका अंदरी है हमारी बैटरी और पहले वीडियो में हम दिखाएंगे थे कैसे इसका बैटरी लो हुआता आज दिखाएंगे कैसे यह घर में चार्च कर सकते हैं तो गैस हमने बोनेट खोलने के बाद आप लोगों को बैटरी दिखाए दें रहते हैं पुरा जो टार्मिनल है खोल देना है खोलने के बाद ही अब लोग पैठी का जो आउटपुट है चार्ज करने के लिए रेड और ब्लेक क्लायर की ओयर उसको इसका सथ कनेक्शन कर देना तो वैसा आप लोग जो बैटरी से कनेक्शन रहता है बाइक का पुरा खोल लेना है नहीं तो बैटरी का कनेक्शन चाल जाने का रिक्स रहता है तो पुरा जो कनेक्शन है बैटरी का बाइक बैटरी के साथ बाइक का वो पुरा खोल देना है ठीक है पुरा कनेक्शन खोलने के बाद हमारी जो एड़ाप्टर है आप लोग देख लीजे इसका जो दो एर है आउपूट रेड और ब्लाक रेड कलर की जो क्लिप है वो आप लोग को बैटरी का प्लस पाइंट पे कनेक यूप के कनेक्टर पर लगा देना है जो एड़ाप्टर की आउटपूट और है दो तो इस adapter की जो दो क्लिप लाड़ा देने के बाद आप लोग के यहां पे जो बारफॉल और सिट बोल की राइट साइट में बटन देख रहा है वो बारफॉल पे कर देना और ओन अप बटन ओन कर देना उसको बाद ही आप लोग का जो बैट्टी का चार्च है चार्च देने के लिए इन हमारी adapter पुड़ा तैयर हो चुकी है अभी चार्च हो रही है दो घंटे पर अब लोग को दिखाता हूँ अभी दो घंटा हो चुकी है हम लोग बैटरी को चार्च कर लिया है और आप लोग को दिखा देंगे कि मीटर की मदद से कितना चार्च हुआ यह बैटरी तो हमारी बैटरी बारफॉल्ट की है तो गैस चली दिखाते हैं आप लोग को तो गैस आभी हम लोग चेक करें कि मीटर की मदद से इसका बोल्टेज कितना आप हुआ है इसका जो बोल्टेज 4.5 था अभी कितना हुआ आप लोग को दिखाता हूँ आप लोग ऐसे करके चार्च कर सकते हो 11.8 हुआ 12 वोल्ट की पुड़ा बैटरी है तो इसे ही चार्च कर सकते हो तो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना हमारी चैनल को